सभी देश वासियों को आधर पूरवग नवश्खार कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए दुनिया को अब चार महिने से ज़्यादा समय बीद गया है इस दोरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुए है पौने तीन लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मृत्ति हुई है भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ साथियों एक वायरस ने एक वायरस ने दुनिया को तहस्त नहस्त कर दिया है विश्व भर में करोडो जिंदगीयों संकट का सामना कर रही है सारी दुनिया जिंदगी बचाने में एक प्रकार चे जंग में जुटी है हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है लेकिन ठकना, हारना, तूटना, बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है सतर्थ रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है आज जब दुनिया संकट में है तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा साथियों हम पिछली सताब्दी से ही लगातार सुनते आए हैं कि 21 सदी हिंदुस्तान की है हमें कोरोना से पहले की दुनिया को वैस्षिक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही हैं उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं जब हैं दोनों कालखंडों को भारत के नजरिये से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो यह हमारा सपना ही नहीं यह हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्ग क्या हो विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है आत्म निर्भर भारत हमारे हां सांस्त्रों में कहां गया है एश्व पन्था यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत साथियों एक राष्ट के रूप में आज हमें बहुत एहम मोड पर खड़े है इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई है एक संदेश लेकर आई है एक आउसर लेकर आई है मैं कुदाहरण के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूँ जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज 2,00,00 PPE और 2,00,00 N95 मास बनाए जा रहे है यह हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को अउसर में बदल दिया आपदा को अउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकप के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पूरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंदरित वैश्वी करण बनाम मानव केंदरित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृती भारत के संस्कार उस आत्मनिर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कंप है विश्व एक परिवार भारत जब आत्मनिर्भरता की बात करता है तो आत्म केंदरित वैवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्मनिर्भरता में संसार के सूख सहयोग और शांती की चिंता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो जो पूरे विश्व को परिवार मानती हो जो अपनी आस्था में माता भुमी ही पुत्तो अहम पृत्विया इसकी सोच रखती हो जो पृत्वी को मा मानती हो वो संस्कृती वो भारत भुमी जब आत्मनिर्भर बनती है तब उससे एक सुखी समरुद्ध विश्व की संभावना भी सुनिस्टित होती है भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है भारत के लक्षों का प्रभाव भारत के कारियों का प्रभाव विश्व कल्यान पर पढ़ता ही है जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टीबी हो, कूपोशन हो, पोलियो हो, भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है International Solar Alliance, Global Warming के खिलाप, भारत की दुनिया को सौगात है International Yoga दिवस की पहल, मानव जीदवगन को तनाव से मुक्ती दिलाने के लिए भारत का उफार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज, भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुँचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है हर भारतियक गर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानों जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है एक सो तीस करोड दे सवाजियों का आत्मंदिर भर भारत का संकल्प साथियों हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है भारत जब सम्रत्य था सोने की चिडिया कहां जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जकर गया हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत विकास की और सफलता पुर्वक कदम बढ़ा रहा है तब भी विश्व कल्यान की राह पर अटल है याद करिए इस सताब्दी की शरुवात के समय वाइटू के संकट आया था भारत के टेक्नलोलोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे यह हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियो मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दीन देखे हैं हर तरफ सिर्फ मलवा ही मलवा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मनो कच मौत की चादर ओड़कर सोवया हो उस परिस्तिति में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठखड़ा हुआ कच्चल पड़ा कच्च बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल्प शक्ति है हम ठान लें तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल्प शक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भव्य इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पिलर एकोनोमी एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकि कॉंटम जंप लाए दूसरा पिलर इन्फास्ट्रक्चर एक ऐसा इन्फास्ट्रक्चर जो आधुनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्ट्रिम एक ऐसा सिस्ट्रम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकि 21 सदी के सपनों को साखार करने वाली टेक्नोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चौधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे बवस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी ख्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुरत है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्त होना जरूरी है हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस ववस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्मा निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्व बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो यह करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है यह पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का है पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाग्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गति देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्ध्योक, गरह उद्ध्योक, हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक, हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है, जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं, देश के उस किसान के लिए हैं जो हर सिती, हर मौसम में देश वाज़ियों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए हैं, जो इमानदारी से टेक्ष देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारत्य उद्योग जगत के लिए हैं, जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्त मंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों, आत्म निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते च्छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम, अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में, किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ, वो भी तब हुआ, जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे, ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन, आधार, मोबाइल, जे, ए, एम, जेम की त्री सक्ति से जुड़ा, सिर्फ एक रिफॉर्म था, जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दायरे को व्यापक कर रहा है, नई उचाई देनी है, ये रिफॉर्म्स, खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे, ताकि किसान भी ससकता हो, और भविश में, कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में, क्रिशी पर कम से कम असर हो, ये रिफॉर्म्स, रेशनल टैक्स सिस्टम, सरर और स्पस्ट नियम कानू, उत्तम इंफास्रक्टर, समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्सिच, और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे, ये रिफॉर्म्स, बिजनेस को प्रोसाइट करेंगे, निवेश को आकरशित करेंगे, और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे, साथियों, आत्म निर्भरता, आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संभव है, आत्म निर्भरता, ग्लोबल सप्लाई चेन में, कडीस परधा के लिए भी देश को तयार करती है, और आज ये समय की मांग है, कि भारत हर स्परधा में जीते, ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए है, इसे समझते भी है, आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है, इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशन्सी बढ़ेगी, और क्वालिटी भी सूनिश्चित होगी, साथियों, ये संकट इतना बड़ा है, कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है, लेकिन इनी परिश्चितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष सक्ति, उनकी संयम सक्ति का भी दर्शन किया है, खास कर हमारे जो रेड़ी वाले भाई बहने हैं, ठेला लगाने वाले हैं, पट्री पर सामान बेचने वाले हैं, जो हमारे स्रमिक साती हैं, जो गरों में काम करने वाले भाई बेहन हैं, उन्होंने इस दोरान बहुत कष्ट जेले हैं, तपच्या किया है, त्याक किया है. ऐसा कौन होगा, जिसने उनकी अनुपस्तिती को महसूस नहीं किया, अब हमारा कर्तब यह हैं, उन्हें ताकत पर बनाने का, उनके आर्ति हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का, इसे ध्यान में रखते हुए, गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो, हो, पशुपालक हो, हमारे मचवारे साती हो, संगटिक छेत्र से हो या संगटिक छेत्र से, हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्ण फैसलों का एलान किया जाएगा. साथियों, कोरोना संगट में हमें लोकल मैनुफैक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाई चेन, इसका भी महत्वप बराबर समझा दिया है. संगट के समय में, लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है. लोकल सिर्फ जरूरत नहीं, बलकि हम सब की जिम्मेदारी है. समय ने हमें सिखाया है, कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा. आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे. लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्राणिंग की, उन पर गर्व किया, तो वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं. वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए. इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है. लोकल के लिए वोकल बनना है. न सिर्फ लोकल प्रोडक्स खरिदने हैं, बल्कि उनका घर्व से प्रचार भी करना है. मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है. आपके प्रहास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और बढ़ाया है. मैं गर्व के साथ एक बात महसूस करता हूँ. याद करता हूँ. जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगरे किया था. ये भी कहां था कि देश के हैंडलूम वर्कर्स को सपोर्ट करें. आप देखिए, बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड्स तर पर पहुँच गई. इतना ही नहीं, उसे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया. बहुत छोटा सा प्रयास्ता, लेकिन परणाम मिला, बहुत अच्छा परणाम मिला. साथियों, सभी एक्सपर्स बताते हैं, साइंटिस्ट बताते हैं, कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा. लेकिन साथ ही, हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते, कि हमारी जिन्दगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए. हम मास्क पहनेंगे, दोगजदूरी का पालन करेंगे, लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे. इसलिए लोगडाउन का चौथा चराण, लोगडाउन फोर, पुरी तरह नए रंग रूप वाला होगा, नए नियमों वाला होगा. राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं, उनके आधार पर लोगडाउन फोर, इससे जुड़ी जानकारी भी आपको अठारा मैसे पहले दी जाएगे. मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं, हम कुरोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे. साथियों, हमारे यहां कहा गया है, सर्वम आत्म वशम शुखम, अर्थात, जो हमारे वश में हैं, जो हमारे नियंत्रण में हैं, वही सूख है. आत्म निर्भरता हमें सूख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती हैं. 21 सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व, आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा. इस दाइत्व को 130 करोड देश्वास्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी. आत्म निर्भर भारत का ये यूग, हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा, नूतन पर्व भी होगा. अब एक नई प्राण शक्ति, नई संकल्प सक्ति, उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है. जब आचार, विचार, कर्तब्य भाव से सराबोर हो, कर्मडता की पराकाष्टा हो, कौशल्य की पूजी हो, तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोक सकता है? हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे इस संकल्प के साथ इस विश्वास के साथ मैं आपको बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ आप अपने स्वास्थ का अपने परिवार अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए बहुत बहुत धन्यवाद